यह गाईज वेलकम तो मैं चैनल व्यूटी टिपस एंड रेसिपीज आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं एक कमपेरिजन विडियो जिसमें मैं आपके साथ ओनियन ओयल का कमपेरिजन शेयर करने वाली हूं और जो ब्रैंड्स मैं आपर आपको दिखा रहे हूं वो है वाव स्किन साइंस और मामार जो की बहुत ही पॉपिलर ब्रैंड हैं इंडियन ब्रैंड हैं और ये दोनों ही ओईल्स बहुत ही जादा पॉपिलर हैं तो इसलिए मैंने इन दोनों प्रोड़क्स को यूज करके देखा है उसके बाद ही मैं आपके साथ इसका रिव्यू शेयर कर रही हूं तो सबसे पहले हम बात करेंगे वाव स्किन साइंस के ओन्यन ऑइल की इसमें आपको मिलता है ओन्यन और ब्लैक सीड जो की दोनों ही इंग्रिडियन्ट हमारी बालों के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छी होते हैं इसमें आपको और भी इंग्रिडियन्ट मिल जाते हैं और बहुत सारे अच्छे अच्छे ओल्सकी इसमें आपको गुद्नेस में मिलती है दिरसे की कैस्टर ओल, जोजोबा ओल, ओलिव ओल, कोकोनट ओल, आलमंड ओल और भी बहुत सारे अच्छे इंग्रीडियन्स आपको इसमें मिल जाते हैं और ब्लैक सीट भी मिलता ह जो आपके बालों के natural color को maintain करने में help करता है और यह इस तरह से आपको pump packaging में receive होता है कभी अच्छी packaging है इसकी और यह travel friendly भी है तो आप इसे traveling के time पर भी use कर सकते हैं बिल्कुल भी आपको problem नहीं होगी और अगर आप इसका full review detail में देखना चाहते हैं तो आपको मेरी channel पर मिल जाएगा आप वहाँ से इसे check out कर सकते हैं और यह 100% natural ingredients के साथ बना है और dermatologically tested भी है अब बात करते हैं मामा आर्थ के onion hair oil की इसमें आपको मिलता है onion and red pencil जैसा कि मैं आपके साथ पहले भी इस product के review शेयर कर चुकी हूँ कि यह दोनों ही ingredients वालों के लिए बहुत ही जादा helpful होते हैं और अगर आप full review देखना चाहते हैं तो आप मेरी channel पर video जाकर देख सकते हैं आपको full review मिल जाएगा तो यह भी product काफी अच्छा है इसमें भी जो ingredients यूज़ किये हुए हैं सभी natural products हैं और Mama Earth की products में जो सबसे अच्छी बात मुझे लगती है वो यह है कि इसकी packaging के उपर आपको कुछ tips दिये होते हैं जैसे कि अगर hair care का product है तो आपको hair related tips मिल जाएंगे और अगर skin care का product है तो आपको skin related tips भे मिल जाएंगे और अगर बात करें इस product की speciality की तो यह जो product है वो कुछ इस तरह के calm cap के साथ आपको मिलता है जिससे आपको इसका application करने में बहुत ही आसानी हो जाती है बहुत ही easily आप इसे अपने scalp में apply कर पाते हैं क्योंकि oil को scalp में apply करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है अगर oil scalp में नहीं लगता तो आपको बहुत सारी hair problems भी हो सकती है जिसकी वज़े से मुझे यह बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है अगर आपको इस तरह का applicator मिल जाता है तो आपको बिल्कुल pretension लेने की ज़रूरत नहीं है बहुत ही easily आप इसे apply कर सकते हैं और बैस यूज में लेने के बाद आप इसे फिर से इस तरह से cover करके भी रख सकते हैं और यह travel friendly भी है तो बहुत ही अच्छा product है और dermatologically tested है, paraben and sls free है तो यह दोनों ही products बहुत ही अच्छे हैं इसके results भी मैंने देखें, बहुत ही अच्छे हैं और अब तक मैंने जितने भी reviews इसके सुने थे यह बहुत ही अच्छा product रहा है और मैंने इसे use किया तो मुझे भी इसकी results बहुत ही अच्छे मिले हैं बट जो differences मुझे feel हुए हैं वो मैं आपके साथ genuinely share करना चाहती हूँ तो जो सबसे पहले Wow Skin Science का product है मैं इसके बारे में आपको बताना चाहती हूँ इसमें आपको quantity मिलती है 200 ml और इस product का price है 599 रुपेज जो की बहुत जादा नहीं है अगर आपको hair fall का issue है तो यह बहुत ही अच्छा option है आप इसे जैसे ही try करेंगे आपको 3-4 बार use करने के बाद ही इसके results देखने को ज़रूर मिल जाएंगे बट जो सबसे बुरी बात मुझे इस product की लगी है वो यह है कि इसकी जो smell है वो मुझे बिलकुल भी पैसंद नहीं है क्योंकि इसकी smell जो है वो बहुत ही ज़्यादा strong है और I think जो black seed है उसी की smell है यह और बहुत ही ज़्यादा strong है बिलकुल भी मुझे अच्छी नहीं लगती है इसे apply करने के बार इसके बार मैं mama arts की अगर fragrance की बात करूँ तो यह काफी अच्छी है और बहुत ही mild सी fragrance है बिलकुल भी आपको heavy feel नहीं होता है तो इसके fragrance बहुत ही अच्छी है और इसका जो प्राइस है वो है 5.99 रुपीज और इसमें आपको product quantity मिलता है 250 ml जो की wow skin science की comparison में बहुत ही अच्छा है affordable है और price wise और fragrance wise मैं आपको mama arts का onion hair oil ही suggest करूंगी अगर आपको smell से कोई problem नहीं है तो आप wow skin science का onion oil भी यूज कर सकते है बट अगर आपको fragrance भी अच्छी चाहिए तो आप जरूर से mama arts का onion oil try करके देखिए इसकी fragrance भी अच्छी है बहुत ही mild है और यह आपको बिल्कुल भी heavy feel नहीं देगा और यह ज़दा costly भी नहीं है wow skin science के onion oil से अगर compare करें तो तो आपको जो भी oil पसंद हो आप वो buy कर सकते है result price देखा जाए तो दोनों ही products best है तो यह था मेरा honest review I hope कि आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like कर देना अपने friends and family के साथ share कर देना पार अगर अभी तक मेरी चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी चानल को सब्सक्राइब कर देना पासवाले बैल आइकन को प्रेस कर देना इससे आपको मेरे वीडियो के latest notification मिल से रहेंगे फिर मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए बाबाई